तो नमस्कार, जय हिंद। sainikmantra परिवार में आप सभी का स्वागत है। फौजी भाइयों ने अपने हक के लिए सरकार के खिलाफ छेड़ी जंग, दिया वैधानिक नोटिस। ये पूरा मामला क्या है मैं आपको डिटेल्स में बताता हूं। दरअसल कुछ दिनों पहले गुजरात राज्य में एक महानगर पालिका ने जूनियर क्लर्क्स की भर्ती के लिए एक सौ बाईस Vacnc निकाली थी। अब इस वैकेंसीज में एक्स सर्विसमैन भाइयों के लिए बकायदा दस परसेंट रिजर्वेशन कोटा होना चाहिए था, लेकिन इस भर्ती में ऐसा कुछ भी नहीं दिया गया। इस मामले को ध्यान में लेते हुए गुजरात माजी सैनिक सेवा फाउंडेशन ने पहले तो एक पत्र लिखकर महानगर पालिका से विनती की कि इसमें बकायदा एक्स सर्विसमैन भाइयों के लिए रिजर्वेशन कोटा दिया जाए, लेकिन महानगर पालिका ने इसे अनदेखा कर दिया। अब माजी सैनिक सेवा फाउंडेशन के द्वारा यह वैधानिक नोटिस दिया गया है। इस नोटिस की कॉपी मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूं। इस गुजराती भाषा में लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको इसका अर्थ बताता हूं। इसमें हेडिंग दिया हुआ है सी पी सी अस्सी के मुताबिक वैधानिक नोटिस, और इसमें पहले पैराग्राफ में गुजरात राज्य सरकार के दो सरकारी लेटर के बारे में बताया गया है, जिस लेटर के मुताबिक सरकारी भर्तियों में माजी सैनिकों को दस परसेंट आरक्षण मिलता है। नीचे यह स्पष्टीकरण दिया गया है कि कायदे के अनुसार अगर दस परसेंट रिजर्वेशन कोटा एक सर्विसमैन को नहीं दिया गया तो इस केस को लेकर हम हाई कोर्ट में अपनी अपील दायर करेंगे। मैं आपको बता दूं कि इस केस को ज्यादा आगे बढ़ाने के लिए गुजरात माजी सैनिक सेवा फाउंडेशन के सभी सदस्यों ने अपनी अपनी ओर से कुछ ना कुछ फंड एकत्रित किया है। सिर्फ उन्हीं फौजी भाइयों ने नहीं जिनको अभी तक नौकरी नहीं मिली थी, बल्कि उन सभी फौजी भाइयों ने भी सहयोग दिया जो ऑलरेडी सरकारी नौकरी में है तथा अपनी अपनी जगह पर सेटल है। तो ये एक माजी सैनिक रिटायर्ड सोल्जर्स की एकता का बेहतर उदाहरण हो सकता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी जितने भी माजी सैनिक संगठन भारत भर में काम कर रहे हैं उनके लिए एक उदाहरण प्रस्तुत हो। इस वीडियो में बस इतना ही, बाकी हंसते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार, जय हिंद।